हेलो एवरीबन हवाई वाल कैसे हो आप लों तो आज जो हम कंपरेजन करने वाले वो बिट्स याट और ट्रिपल आईटी हैदराबाद का काफी एक इंपॉर्टन डिसकेशन ने कि यह और यह इस पर क्या प्लेस्मेंट होती है क्या हमारा सेलेक्शन क्रैटेर रहे गई है जर देफिनेटली जो विनर वाला बच्चा मेक शो कि मेल करें आना ट्रिपल आईटी प्रेप के वेबसाइट में दिदाओ का मेल आईडी आप तुम मेल कर सकते हो ताके तुम यह जो है जो फ्री गवववे जो तुम्हें बुक मिलने वाली थी वो तुम्हें चीजें मिल अब ऐसा निए कि अधराबाद करें करें कोई भी विन कर सकता है चाहाँ वह प्लानी वाला केंबस का। चाहे वह गोँगा वाला हो चाहे वह प्र प्रेपल आटी जो तुम्हारे दिल में है वो चीजेंगें अफ्र दिश वीडियो हो सकते तुम्हारा मेंटली यार यह ची अब इस्टार्ट करते हैं हमलों BITSAT versus IIIT हैधराबाद, अब BITSAT versus IIIT हैधराबाद में सबसे पहला confusion होता है number of applicants को लेखे, number of applicants देखोगे, BITSAT के किसमें काफी ज़्यादा होते हैं as compared to IIIT हैधराबाद, IIIT हैधराबाद में क्यों कम है, UG के एक्जाम में, reason is dead की awareness थोड़ी सी क चालू हुआ है काफी लोग को पता भी नहीं कि इसमें क्या होता है कैसे होता है कैसे त्यारी होती है तो यह चीजे थोड़ा सा एक फैक्टर है जो कि थोड़ा अप्लिगेंट्स हमारे कम हो जाते हैं तो डैफिनेटली तुम्हारे पास चांसे अर वेरी हाई अगर तुम्हें कोडिंग एक कल्चर में जाना चाहते हो एक 100% प्लेस्मेंट के साथ जाना चाहते हो अगर मैं प्लेस्मेंट की बात करूँ जो कि प्लेस्मेंट हमारा सीन लिखा हुआ है तो अगर मैं प्लेस्मेंट की बात करूँ तो यहाँ पे 100% प्लेस्मेंट होता है ऐसा कोई भी कॉल तुम्हें नहीं मिलेगा कि 100% placement के साथ यहां पर तुम्हें मिल रहा है 100% placement एक और चीज तुम्हें बताना चाहूंगा कि on campus recruitment के लिए जिसका तुम phone चलाते हो तुम सोचते हो कि मेरे को phone चाहिए यह वाला मम्मी पापा को बोलते हो कि मेरे को यही वाला phone लेना है आफ्टर माई completing फ्रॉम आइटी के बाद वह वाला phone हो सकता है तुम्हें 12 के बाद भी मिल लिया हो कौन सा फून है वह एपल तो एपल जैसी कंपनी जो है वह सिर्फ हमारे on campus recruitment के लिए वह सेर्फ वह सिर्फ कहां जाती है ट्रिपल आटी हैथराबाद नो डाउट वह और भी colleges में जाती है बट अगर मैं comparison कर रहा हूं ट्रिपल आटी हैथराबाद और बिट साट के बीच में तो ट्रिपल आइट एथराबाद में एपल जैसी कंपनी विजीट करती है कोडिंग का एक कल्चर रहेगा तुम्हारे पास कोडिंग का कैसे कल्चर देखेंगे तुम देखोगे यह एक ऐसा यह तुम्हें तुम्हें यूविलफाइंड Computer Science की ब्रांच है या तो फिर EC वाली ब्रांच है यह पूरा लग बग Computer Science की ब्रांच है विच्ट पलाइटी अतरबाद की, वहाँ पे तुम्हारी फीक्स चले जाती है, वह 4,5,000 तक तुम्हारी फीस चले जाती है, तो एक फीस वाला भी तुम्हारा एक फैक्टर आ जाता है, रिसर्च के लिए तो बेस्ट इंस्टिटूट्स है, यह वन अब दे बेस्ट जो है रिसर्च, अब क्या होता है, तुम्हारे पास इनका MOU है, आदा MOU sein d हैंके पास, और कई सारे international college के साथ भी तुम्हारा इनका MOU है, वहाँ पे तुम्हारे इंटेंशिप के लिए पैसे देने पडते हैं, यहाँ पे तुम्हें इंटेंशिप के लिए stipend तुमें पैसे भी मिलते हैं, तो वो चीज़े रहेगा, एक factor रहेगा, तो मैं research यह फोरें में जाके करना है, तो यह भी तुम्हारे पास यहाँ पे बड़ी आइक factor है, वहाँ पे तुम्हें चीज़े यह नहीं मिल सकती है, दूसरी एक और चीज, scholarship को लेके, merit वाले person, उनको scholarship तो जरूर मिलती है, अगर तुम्हारे काफी अच्छे number है, loan वगर की बात करूँ, तो loan वगर तुम देखोगे, loan तो sanction हो जाता है easily, यहाँ पे एक और फाइदा है, अगर मैं AAAT, हैदराबाद की बात करूँ, तो alumni का एक fund होता है, जिसमें की तुम्हें loan अवेल होता है, तो वो भी तुम्हें इसकी सुविदा उठा सकते है, वो चार साल बात तुम्हें फिर वो राविस में repay करना होता है, तो यह एक extra फाइदा है, डिगरी की मैं बात करूँ, तो जो तुम्हें यहाँ पे मिलती है, बिट साइट में वो तुम्हें बी टेक की डिगरी मिलती है, यहाँ पे तुम्हें कौन से डिगरी मिलती है, MS की डिग्री मिलती है जो कि बड़े-बड़े तुम देखा होगा बड़े-बड़े Google के CEO वगर है उनके पास ये वाली डिग्री होती है MS वाली जो कि फॉरण से जाके करते है वो डिग्रिया तुम्हें मिल रहेंगे अगर मैं curriculum की बात करहूं तो curriculum क्या हो जाता है तुम्हारा उनका पुराना सा चल रहा सतकारी टाइप का है यहां पर तुम देखा कि curriculum जो है थोड़ा सा ये लोंग advanced करते रहते हैं चीजेजे changes करते रहते हैं तो definitely एक ये factor है जो कि तुम्हारा play role करता है क्योंकि इंसान कोई चीजे updated होने चीजे तो वो updated थोड़े से नहीं है इस चीज को लेके दूसरी चीज ब्रांच को लेके, मैंने ब्रांच के लेके तुम्हें बताया कि यहाँ पर एक CS and ECE मलब ब्रांच मिलती है, वहाँ पर तुम देखो कि different सारी ब्रांचेस हैं तो ब्रांचेस की वैसे क्या होता है कि placement में थोड़ा सा यह हो जाता है कि थोड़ा distribution हो जाता है दूसरा मैं campus की बात करो, तो campus महाँ पर तीन campus हो जाते हैं होते तो चार है तुम्हाँ बार इंटरनेशनल लोगे, बलानी, कुवा एंड हैदराबाद यहाँ पर तुम्हाँ पास IIIT हैदराबाद, एक single campus, एक बढ़िया भैतरीन सा campus जिसमें कि तुम्हें चीजे सारी एक साथ तुम्हें assemble होके मिल जा रही है तो placement बगर है कर दिक्कत नहीं होती को कि बच्चे भी काम है तो easily तुम्हारा place हो जाती है काफी अच्छी तुम्हारा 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 तुम्हा में तुम compare कर सकते हो अपनी चीजे सोच सकते हो अगर तुमें coding के तरही तुमें सोचना है कि coding में जाना है मेरे को एक अच्छा मौका है जिसमें कि तुम avail कर सकते हो बागी रही बात की कौन बच्चा winner है definitely तुम देख सकते हो तुमें दिख रहा होगा ये winner बच्चा क्या कि ये पार्टे से जबीट किया होगा कि कामपर होगा कि बिट्स पिलानी में जाना है कि बिट्स हाइदाराबाट,िये ट्रिप्रायडि हाइट्य वाइथ,डेफिनेटली उन बा 정확स्तृ मिल रहे हूंगे वह नेक्स्ट में तुम्हें बताए जाएगा वीडियो में तो डेफिनेटली चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें बिना सब्सक्राइब किये नहीं कि अपने फ्रेंड्स को जरूर सब्सक्राइब किये तिल देट ऑल ना बेस्ट तो दे एवरी बाइब करें बाइब